सुप्रभात बच्चों, आज का अपना विषय प्रारंभ करने से पहले कुछ वाक्यों को सुनते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि हमसे क्या कहने का प्रयास किया जा रहा है। मदन कक्षा चार में पढ़ता है। मदन प्रतिदिन विद्यालय जाता है। मदन मदन के विद्यालय के सभी शिक्षक तथा शिक्षिकाओं का आदर करता है। मदन मदन के साथियों के साथ खूब मन लगाकर पढ़ता है। सुना आपने? बच्चों, इन वाक्यों से क्या सारी बात समझ आ गई या फिर कुछ अटपटा सा लगा? चलिए अब इन्हीं वाक्यों को फिर से सुनते हैं। मदन कक्षा चार में पढ़ता है। वह प्रतिदिन विद्यालय जाता है। वह अपने विद्यालय के सभी शिक्षक तथा शिक्षिकाओं का आदर करता है। वह अपने साथियों के साथ खूब मन लगाकर पढ़ता है। बच्चों, दोनों ही प्रकार के वाक्यों से यह तो स्पष्ट हो जाता है कि यदि हम किसी एक व्यक्ति, वस्तु या स्थान के बारे में बात करते हैं तो बार-बार उसके नाम का वाक्यों में प्रयोग बहुत अटपटा सा लगता है तथा वाक्यों का अर्थ और कही गई बात आसानी से समझ में नहीं आती। परंतु यदि इन नामों के स्थान पर कुछ अन्य शब्द जैसे वह, अपने आदि शब्दों का प्रयोग भाषा को सुंदर और सरल बनाता है। इनके प्रयोग से हम आसानी से बात को समझ भी पाते हैं। इससे यह बात तो स्पष्ट होती है कि नामों के स्थान पर बोलते या लिखते समय हमें अपनी बात को अच्छी तरह समझाने के लिए कुछ अन्य शब्दों की आवश्यकता होती है। बच्चों, आप ये बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि किसी भी नाम को हम संज्ञा कहते हैं। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इसका तो यही मतलब हुआ कि हम संज्ञा शब्दों का प्रयोग किसी भी वाक्य में बार-बार नहीं कर सकते। अतः इन संज्ञा शब्दों के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, सर्व यानी सबका, नाम मतलब नाम, अर्थात सर्वनाम का अर्थ है सबका नाम। ऐसा नाम जो आप सभी के लिए प्रयोग कर सकते हैं। आइए इसे कुछ वाक्यों द्वारा समझते हैं। अजय जा रहा है। इस वाक्य में हम अजय के स्थान पर वह शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। तब ये वाक्य क्या हो जाएगा? वह जा रहा है। इसी प्रकार गीता जा रही है। इस वाक्य में भी हम गीता के स्थान पे वह का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे वह जा रही है। कुछ अन्य वाक्य देखते हैं, जैसे माली ने माला बनाई। इस वाक्य में माली के स्थान पर उसने शब्द का प्रयोग हो सकता है, तो वाक्य क्या हो जाएगा? उसने माला बनाई। इसी प्रकार यदि हम कहें सरला ने पुस्तकें खरीदी, यहाँ भी हम सरला के स्थान पर उसने शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। अतः वाक्य होगा, उसने पुस्तकें खरीदी। बच्चों, इन वाक्यों में आपने देखा कि वह व उसने सर्वनाम का प्रयोग हम स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों के लिए समान रूप से कर सकते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि सर्वनाम शब्द स्त्रीलिंग व पुल्लिंग में समान रहते हैं, परंतु वचन बदलने पे सर्वनाम का रूप भी बदल जाता है। अर्थात एक वचन में यदि हम मैं शब्द का प्रयोग करते हैं तो बहुवचन में हम का प्रयोग करते हैं। जैसे प्रिया ने कहा, मैं आज नहीं आऊँगी। यहाँ प्रिया किसके बारे में बात कर रही है? अपने बारे में, यानी प्रिया अपने अकेले के बारे में बता रही है। उसी प्रकार यदि हम एक से अधिक व्यक्तियों के बारे में बात करें तो कहेंगे हम आज नहीं आएंगे। यहाँ एक से अधिक की बात होने के कारण हम शब्द का प्रयोग होगा। इसी प्रकार कई अन्य सर्वनाम शब्द हैं जिनका प्रयोग हम करते हैं। तो बच्चों, भाषा को अच्छी तरह समझने और सरल बनाने में सर्वनाम का महत्वपूर्ण योगदान है और आशा करती हूँ आपको भी यह बात अच्छी तरह समझ आ गई होगी। धन्यवाद।